इस सवाल में हमसे पूछा गया है कि हमें मोलल डिप्रेशन कॉंस्टेंट या फिर क्रायोस्कोपिक कॉंस्टेंट को डिफाइन करना है तो बाइडिफिनेशन फहले स्टेटमेंट पढ़ लेते क्या है कहने का मतलब है कि यह डिप्रेशन फ्रीजिंग पॉइंट है वेन एक मोल अफ नॉन वोलाटाइल स्टेट को हम थाजन ग्राम आफ सॉल्वेंट में एड़ करते है समझे यह होता है मोलल डिप्रेशन कॉंस्टेट जब हम नॉन वोलाटाइल स्टेट एड़ करेंगे सॉल्वेंट में तो वहाँ पर डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट होता है और उसी depression in freezing point को हम बोलते हैं molar depression constant और इसको denote किया जाता है k f से इसको बोलते है molar depression constant Thank you